गर्मियाँ आ गई हैं, फेस पे मुहासे निकल रहे हैं, चिपचिपापन भी है और हम बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। तो आज आपको एक ऐसा फेस पैक बताते हैं जिससे आपके एक्स्ट्रा ऑयल को कम करेगा, आपकी skin चमकती रहेगी, दमकती रहेगी और आपकी skin टाइट भी रहेगी। इसे आपको लगाना है, जब जी करे तब आपको लगा लेना है, फिर आप देखो इसका कमाल।
Hi friends, welcome back to my channel Allahabadi girl Babita Raj. मैं बबीता। फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी लाइफ में मस्त होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ और आज का वीडियो बहुत ही हाई रिक्वेस्ट वीडियो है। गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं, समर स्टार्ट हो चुका है और skin की प्रॉब्लम भी शुरू हो गई है। और जिनकी skin ऑयली है ना, उनके लिए ये गर्मियाँ तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम लेके आती है skin के लिए। पिंपल्स, मुहासे, डार्क स्पॉट और क्या कहते हैं दाग धब्बे, skin डल हो जाती है, चिपचिपापन, ओपन स्पॉट्स के अंदर ऑयल जमा हो जाता है जो निकलने का नाम नहीं लेता है। और हम किचन में काम करते हैं, मतलब मेरे जैसे आप लोग हो, किचन में काम करते हो, खाना बनाते हो, तो skin तो और भी डैमेज हो जाती है। तो आज का वीडियो गर्मियों को देखते हुए है कि मुल्तानी मिट्टी हम गर्मियों में कैसे यूज करें जिससे हमारे फेस पे मुहासे भी ना आए, आए भी तो चले जाएं और हमारी skin टाइट रहे, एक्स्ट्रा ऑयल कम हो जाए, ऑयली ना रहे और skin फेयर भी दिखे, दाग धब्बे भी ना हो, ठीक है। और आप सब बहुत अच्छे से जानते हो मुल्तानी मिट्टी हमारे एक्स्ट्रा ऑयल को कम करता है, बट हम ऐसा क्या मिक्स करें मुल्तानी मिट्टी में जो हमारे दाग धब्बे पिंपल्स आ रहे हैं उसे भी आने से रोके, ठीक है। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं आज की रेमेडी। आज की रेमेडी आप लोग के लिए है जिसके फेस पे बहुत ज़्यादा मुहासे निकलते हैं और ऑयली skin है, ठीक है। और इससे पहले आप लोग से मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो और आपको मेरे वीडियो अच्छे भी लगते हैं तो please subscribe my channel, bell icon को भी प्रेस कर दीजिएगा जिससे मैं कोई भी नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिलता रहे, ठीक है। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो बबीता राज के नाम से।
चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं फेस पैक। तो फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए मुल्तानी मिट्टी पाउडर, ठीक है। आपके पास पीसेस है तो आप उसे ग्राइंडर में पीस के उसका पाउडर बना सकते हो फाइन सा, या मार्केट से भी आप ले सकते हो। मुल्तानी मिट्टी के फ़ायदे आप सभी जानते हो। मुल्तानी मिट्टी गर्मियों के लिए सबसे अच्छा फेस पैक है, ठीक है। गर्मियों में जो पिंपल्स वहाँ से आते हैं ना उसे रोकता है, आ गए हैं तो दाग धब्बे को दूर करता है, क्योंकि जब एक्स्ट्रा ऑयल निकलता है ओपन स्पॉट्स में जाके जमा हो जाता है तब वहाँ से निकलते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको क्या लेना है, इसके बाद आपको लेना है तुलसी पाउडर। जी हाँ, तुलसी पाउडर नहीं है, फ्रेश तुलसी की पत्तियां हैं, उसे पीस के उसका पेस्ट आप बना सकते हो। तुलसी जो है ना आयुर्वेदों में भी इसका उपटन, इसका फेस पैक यूज किया जाता है रंगत को निखारने के लिए, दाग धब्बों, छाइयों को, डार्क स्पॉट्स को दूर करने के लिए। तो ये तुलसी पाउडर आपको वन स्पून लेना है। ये एंटी एजिंग गुणों से भरपूर होता है, त्वचा पे एक चमक लाता है और skin की प्रॉब्लम को भी दूर करता है। मुहासे, पिंपल्स, कैसे भी दाग धब्बे हैं ना उसे लाइट कर देता है, skin को इक्वल कर देता है। बहुत सारे पोषक गुण पाए जाते हैं। तो ये भी आपको लेना है, वन स्पून से थोड़ा सा कम डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं जो ऐड करने जा रही हूँ वो है चंदन पाउडर। जी हाँ, गर्मियों में skin को कूल रखना है, दाग धब्बों को दूर करना है, रंगत को निखारना है, skin पे एक चमक लाना है, तो आपको चंदन पाउडर लेना है। आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हो, बस क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये भी आपको उतना ही लेना है जितना आपने तुलसी पाउडर लिया था, ठीक है। और इसे भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये हमारी skin पे एक चमक तो लाता ही है और साथ ही हमारे skin पे जो भी प्रॉब्लम होती है ना उसे दूर करता है। तो मुल्तानी मिट्टी में ये सब चीज़ें मिक्स करके हम लगाएंगे ना तो हमारे skin पे एक चमक भी रहती है और साथ ही हमारे जो भी स्पॉट्स होते हैं, skin धूप से झुलस जाती है गर्मियों में ना, तो ये सारी प्रॉब्लम दूर होती है। अब यहाँ आपको ऐड करना है चुटकी भर हल्दी। कस्तूरी हल्दी लेंगे बहुत अच्छा होगा, किचन वाली हल्दी ले सकते हैं, बट कोशिश यही कीजिए ना जब भी आप फेस पे हल्दी का यूज करो ना तो आप कस्तूरी हल्दी लो या गांठ वाली हल्दी का पाउडर बना के रख लो, ठीक है। फेस के लिए काफ़ी अच्छा होता है। हल्दी के फ़ायदे आप सभी जानते हो। हल्दी हर तरह की skin प्रॉब्लम को दूर करता है, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, एंटीबैक्टीरियल गुण पाया जाता है और कटे पटे कैसे भी दाग धब्बे होते हैं तो उसे दूर कर देता है। अब यहाँ मैं जो ऐड करने जा रही हूँ वो ले रही हूँ नीम पाउडर। ये मैंने घर पे ही बनाया है। तुलसी पाउडर भी आप घर पे बना सकते हो, ठीक है। जल्दी आप लोग के साथ मैं शेयर करूँगी नीम पाउडर, तुलसी पाउडर और क्या बोलते हैं रोज़ पेटल, ऑरेंज पाउडर, ये सब कैसे घर पे बनाएंगे, क्योंकि ज़्यादातर रेमेडी मैं घर पे, सॉरी ज़्यादातर जो फेस पैक मैं यूज करती हूँ ना नीम पाउडर, ये सब मैं घर पे ही बनाती हूँ, क्योंकि मेरे यहाँ ना इन सब चीज़ों के पौधे हैं और सबकी पत्तियाँ मुझे बड़ी आराम से मिल जाती है, ठीक है। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। नीम पाउडर हमारे दाग धब्बों को दूर करता है, रंगत को फेयर करता है। और अगर आप के फेस पे बहुत ज़्यादा मुहासे पिंपल्स निकल रहे हैं तो सुबह सिर्फ दो पत्तियाँ आप खा लो ना, तो ये भी प्रॉब्लम जड़ से गायब हो जाती है। तो मिक्स कीजिए, किससे मिक्स करेंगे आप इसको? आप मिक्स करेंगे रोज़ वाटर से, ठीक है। थोड़ा थोड़ा रोज़ वाटर डाल के आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है। तो चलिए, अगर आपकी skin बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है और आप ये फेस पैक यूज़ करना चाहते हो रंगत को फेयर करने के लिए, skin को टाइट करने के लिए, तो आपको यहाँ लेना है दूध, कच्चा दूध। मैं यहाँ ले रही हूँ रोज़ वाटर। जिनकी skin ऑयली है वो रोज़ वाटर लेंगे, थोड़ा थोड़ा डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप नॉर्मल पानी भी ले सकते हो। इसे कैसे लगाना है वो मैं आपको बताऊंगी और इसे हटाने का तरीका आप देख लोगे ना तो वाकई आपकी जितनी भी डेड सेल्स होगी वो निकल जाएगी, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स निकल जाएंगे और आपकी skin बहुत ज़्यादा डीप क्लीन होगी। जब आपकी skin क्लीन रहेगी, ओपन स्पोर्ट्स के अंदर ऑयल नहीं होगा, तो वहाँ से पिंपल्स तो आने ही नहीं है। क्या होता है ना, गर्मियों में जब हम किचन में रोटियां सेकते हैं, खाना बनाते हैं, तो वहाँ पे एक्स्ट्रा ऑयल और भी जमा हो जाता है, चिपचिप हो जाता है और जो ऑयल होता है ना, स्टीम निकलता है किचन में ना, वो सब हमारे ओपन स्पोर्ट्स जब खुल जाते हैं जाके जमा हो जाता है, तो क्लीन नहीं होता, तो वहाँ से पिंपल्स गर्मियों में बहुत ज़्यादा निकलते हैं, ठीक है। तो इसे आपको कैसे लगाना अभी मैं बताती हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कीजिए, इसे बना के आप स्टोर कर सकते हो, दो से तीन दिन फ्रिज में स्टोर करना है। तो देखो, फेस को अच्छे से क्लीन कर लो और अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा ऑयल आता है गर्मी में, बहुत चिपचिप रहता है, तो आप इसे दो टाइम यूज करो, एक मॉर्निंग में करो और एक रात में सोने के पहले लगाओ, ठीक है।
लगाने का तरीका है आपको हल्के हल्के हाथों से सर्कुलेशन मोशन में मसाज करके पूरे फेस पे से आपको लगा लेना है, स्क्रब नहीं करना है, ठीक है, हल्के हल्के हाथों से। और पूरे फेस पे आपको इसे लगा के कम से कम आपको इसे रखना है 25 मिनट। जब लगे कि आपकी स्किन पे बहुत जल्दी ये सूख चुका है, क्योंकि फ़ैन चलता रहता है गर्मियों में, तो फेस पैक 10 मिनट के अंदर ही सूख जाता है। तो आप एक स्प्रे वाली बोतल लो, उसमें पानी ऐड करो और फेस पे स्प्रे मार लो, तो नमी आ जाएगी। फिर थोड़ी देर के लिए फिर से आप रख सकते हो। इस तरह आपको करना है। कम से कम आपको 25 मिनट इस फेस पैक को फेस पे लगा के रखना है। और इसे हटाना कैसे है वो भी मैं बताती हूँ। ये हर एज के लोग लगा सकते हैं, मतलब आप टीनेजर हो तो भी आप लगा सकते हो, आप 40-50 के हो तो भी आप लगा सकते हो। आपकी स्किन बहुत ज़्यादा टाइट होती है, ब्राइट होती है, फेयर दिखती है। 15 मिनट के अंदर आपकी स्किन पे एक चमक आ जाती है। देखिए यहाँ पे ये सूख चुका था, 25 मिनट लगे क्योंकि मैंने स्प्रे कर लिया था पानी से। रोज़ वाटर से भी आप स्प्रे कर सकते हो। और फिर आपको हल्के हल्के हाथों से ही मसाज करके इसे निकाल देना है। इससे आपके जो ब्लैक हेड्स हैं, डेड सेल्स हैं, वो सब निकल जाएगी और ओपन स्पोर्ट्स के अंदर जो ऑयल जमा है वो भी निकल जाएगा। अगर आपके ओपन स्पोर्ट्स बहुत बड़े हो चुके हैं, खुले हुए हैं, तो आपको क्या करना है उसके लिए आप आइस क्यूब हो ना, गर्मियों में सबके आइस क्यूब <laughs> रहते हैं लगभग, तो फिर फाइव मिनट के लिए पूरे फेस पे आइस क्यूब से मसाज कर लीजिएगा, ठीक है, किसी कपड़े में रख के, डायरेक्ट नहीं, क्योंकि किसी किसी को सूट नहीं करता है। और आइस क्यूब के इतने ज़्यादा फ़ायदे होते हैं ना गर्मियों में, स्किन को फ्रेश रखता है और स्किन चमकती रहती है, दमकती रहती है, ओपन स्पॉट्स की प्रॉब्लम दूर होती है और स्किन फेयर दिखती है, स्किन टाइट दिखती है। तो आइस क्यूब से मसाज आप डेली कर सकते हो अगर आपको बहुत सारी प्रॉब्लम है पिंपल्स मुहासे की, ओपन स्पॉट्स की। तो, तो यहाँ देखिए मैंने फेस को नॉर्मल पानी से फेस को क्लीन कर लिया। आपको नॉर्मल पानी से फेस को क्लीन करना है, ठंडे पानी से भी आप कर सकते हो। और इसके बाद मैं ऐसे फेस को छोड़ती नहीं। मुल्तानी मिट्टी लगाने के बाद मैं लगाती हूँ एलोवेरा जेल या राइस फेस पैक भी लगाती हूँ तो लगाती हूँ, क्योंकि स्किन थोड़ी सी ड्राई लगती है और जब स्किन ड्राई हो जाती है ना तो झुर्रियाँ रिंकल्स आते हैं, ठीक है। तो इसे लगा लूँगी और इसके बाद आप भी लगा सकते हो। हाँ, और फिर चलती हूँ। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, शेयर भी कर दीजिएगा अगर आपको मेरे वीडियो बहुत अच्छे लगते हैं।